नमस्कार, ACN के खास कार्यक्रम हम तो पूछेंगे में आपका स्वागत है। इस समय हमारे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के पचपन दमोह विधानसभा के प्रबल दावेदार संजय राय जी। इनके विषय में मैं आपको बता दूं कि ओबीसी मोर्चा के प्रदेश महामंत्री हैं और उन्नीस सौ अंठानवे में भारतीय जनता पार्टी से जबेरा विधानसभा से चुनाव भी लड़ चुके हैं। आइए हम इनसे बात करते हैं। आपका स्वागत है संजय जी हमारे कार्यक्रम हम तो पूछेंगे में।
दीपक दीपक जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमें ACN चैनल के इस कार्यक्रम में बुलाया। एक बार आपका फिर से धन्यवाद।
उन्नीस सौ अंठानवे पहली बार आप भारतीय जनता पार्टी से चुनाव लड़े थे जबेरा विधानसभा से। उस समय आपकी उम्र थी 25 वर्ष। टिकट अचानक मिली थी या टिकट के लिए प्रयास किए गए थे?
चूँकि उस समय में मेरे पिताजी 1990 में भारतीय जनता पार्टी से जबेरा से उस समय नोटा थी वो सीट, उससे विधायक बने थे, तो उस समय से मैं चुनाव में सक्रिय था। उनके चुनाव में भी मैं गया। उसके बाद लोकसभा का चुनाव हुआ, महाराज लोकेन्द्र सिंह लड़े तो उसमें भी मैं सक्रिय रहा। और फिर तेरह उन्नीस सौ तिरानवे पिताजी के निधन के बाद चूँकि मैं उन्नीस सौ चौरानवे में युवा मोर्चा का नगर अध्यक्ष भी बन गया, तो जिला कोषाध्यक्ष भी रहा। तो ऐसे संगठन में काम करते करते पार्टी में एक अपनी पकड़ बनाता रहा और पार्टी के लिए काम करता रहा। तो पार्टी ने सोचा कि इसको प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ाया जाए, तो कोई वो एकदम से नहीं था, बल्कि लगातार मेरा आठ साल का उसमें कार्यकाल भी था, उसको देखते हुए पार्टी ने मुझे प्रत्याशी बनाया।
जब आप 25 वर्ष के थे तब आप पहला विधानसभा का चुनाव लड़े थे उन्नीस सौ अंठानवे में। इस समय 2023 चल रहा है, लगभग 25 साल का अंतर हो गया है। उस समय की राजनीति और इस समय की राजनीति में क्या आपको फेरबदल समझ में आता है?
जब मैं उन्नीस सौ अंठानवे में देखिए चुनाव लड़ा, वैसे तो मैंने चुनाव उन्नीस सौ नब्बे से भी देखे हैं और चुनाव कराए हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए। तो उस समय साधनों की उतनी ज़रूरत नहीं होती थी, एकमात्र जीप में ही चुनाव हो जाता था, कार्यकर्ताओं की भी ज़्यादा अपेक्षा नहीं रहती थी। बहुत सीमित संसाधनों में ऐसा लगता ही नहीं था कि कोई पैसा खर्च हो रहा, मतलब एक सादगी के चुनाव होते थे और बहुत ही कम संसाधनों में चुनाव हो जाते थे।
कम संसाधनों में चुनाव हो जाते थे। इस समय के चुनाव में संसाधनों की आवश्यकता पड़ती है, सोशल मीडिया की आवश्यकता पड़ती है और बहुत सारा चुनाव सोशल मीडिया पे भी हो जाता है। आप टिकट के दावेदार हैं पचपन दमोह से। लोगों का ये कहना है, खासकर कांग्रेसियों का, कि संजय राय सोशल मीडिया पे कम दिखते हैं।
नहीं, मैं अगर उनका कहना है कि मैं सोशल मीडिया में कम दिखता हूँ तो मैं इस बात से इत्तेफाक नहीं रखता, लेकिन क्या है कि जैसे पार्टी में संगठन में काम कर रहा तो पार्टी जो संगठनात्मक कार्य वो मैं पोस्टें डालता हूँ। उसके अलावा जैसे कोई धार्मिक पोस्ट कभी लगती है अच्छी की तो वो डाल देता हूँ, और युवाओं से खेल से संबंधित तो देश में जो अच्छा हो रहा है और देश में जिस चीज़ में नाम रोशन कर रहा वो सारे पोस्टें मैं डालता हूँ। हाँ, कुछ व्यक्तिगत पोस्टें ज़रूर नहीं डालता, इससे लोग सोचते होंगे, लेकिन मेरा संगठन और मेरे प्रदेश के लोग तो बोलते कि सबसे ज़्यादा तुम ही सोशल मीडिया पे सक्रिय हो।
आप सबसे ज़्यादा सक्रिय हैं, पर हो सकता है कांग्रेसी आपको देखना चाहते हैं और सक्रियता से, इसलिए आप उन्हें लगता है कि आप दिख नहीं रहे हैं। पच्चीस वर्ष पहले जब आप चुनाव लड़े थे, आप लड़े थे नौहटा विधानसभा से, जो कि अब जबेरा विधानसभा है। अब इस बार आप टिकट मांग रहे हैं दमोह विधानसभा से, क्या कारण है?
क्योंकि जबेरा विधानसभा उस समय मेरा पिताजी विधायक भी थे और मेरा वो वो कार्य क्षेत्र था और चूँकि दमोह मेरी जन्मभूमि है और जबेरा कर्मभूमि है, लेकिन मेरा दमोह में भी लगातार लोगों से संपर्क रहता है और मैं तो पूरे ज़िले में जाता हूँ। ज़िले क्या, मैं अभी भोपाल संभाग का प्रभारी हूँ तो भोपाल में भी जाता हूँ, संभाग में प्रदेश के भी दौरे करता हूँ। तो अब ये कोई मायने नहीं रह गए हैं कि यहाँ से अब चूँकि जन्मभूमि है और यहाँ पर अब चूँकि बहुत से लोग मांग रहे पार्टी के, तो ऐसा नहीं कि मैं उनको देख के मांग रहा, लेकिन मुझे लगा कि मुझे भी दमोह में रहना रहा, पला बड़ा हूँ तो दमोह विधानसभा के क्षेत्र के लोगों के लिए कुछ कर दिखाऊँ।
दमोह विधानसभा के लोगों के लिए कुछ कर दिखाने वाली बात आपने कही है, लेकिन एक 25 वर्ष का अंतराल हो गया, एक लंबे अंतराल के बाद आप टिकट की मांग पुरजोर तरीके से कर रहे हैं। इस बीच में आपने टिकट की मांग की है, लेकिन उतनी पुरजोर तरीके से नहीं की जितने तरीके से अभी आप कर रहे हैं।
नहीं, मैंने टिकट के लिए मांग कभी नहीं की। पार्टी हमारी भारतीय जनता पार्टी काम को देखते हुए, योग्यता को देखते हुए, वैसे तो सभी लोग योग्य हैं तो जिसको भी पार्टी देती है सब करते हैं, लेकिन आपका ये कहना है कि मैं इतने समय नहीं मांगी टिकट या आज मांग रहा, तो मैंने तब भी नहीं मांगी, आज भी नहीं मांगी। ये तो लोग बोल रहे हैं कि संजय राय को भी चुनाव लड़ना चाहिए, पार्टी मौका देगी तो मैं लड़ूँगा चुनाव।
आपको क्या लगता है कि टिकट मांगनी चाहिए कि नहीं मांगनी चाहिए?
नहीं, एक हमारे यहाँ भारतीय जनता पार्टी में ये है कि हम लोग एक आवेदन देते हैं और वैसे लगभग सभी पार्टियों में तो एक आवेदन दिया जाता है, तब तो वहाँ आपका रिकॉर्ड में फीड होगा कि आप भी एक तो सारे जो आवेदक रहते हैं उनके डाटा वहाँ फीड होते हैं, तो एक प्रक्रिया है ये, तो एक बायोडाटा देना पड़ता है, तो बायोडाटा सभी देते हैं और पा, पार्टी के पास तो खैर सभी के बायोडाटा हैं, पार्टी तो सभी को नीच मतलब जानती है कि कौन का क्या कार्य है और वो सब आद गुण आधार पे और कार्यों कार्यों के आधार पे वो प्रत्याशी चयन कर लेती है।
आपने कहा कि एक आवेदन देना पड़ता है, अपना डाटा देना पड़ता है, वहाँ फ़ीड हो जाता है। अगर ये डाटा फ़ीड हो जाता है तो जब जन किसी भी पार्टी के लोग जब सर्वे करने के लिए आते हैं, आला कमान से, संगठन से लोगों को भेजा जाता है कि आपको इस क्षेत्र में सर्वे करना है, तो सिर्फ उन्हीं व्यक्तियों के सर्वे किए जाते हैं जिनका डाटा फीड है या जिनने आवेदन दिया है, या फिर भारतीय जनता पार्टी के किसी भी व्यक्ति का सर्वे किया जा सकता है कि क्या इसको टिकट दी जा सकती है या नहीं दी जा सकती है?
भारतीय जनता पार्टी जो डाटा बायोडाटा देते उनका भी और जो नहीं भी देते उनका भी पार्टी एक सर्वे कराती है कि हमारा कौन सा प्रत्याशी जीतने की स्थिति में है, कौन की समाज में क्या स्थिति है, कौन किस सामाजिक स्तर पे कौन मतलब से, सेवा भाव के स्तर पे और मतलब पार्टी के संगठनात्मक स्तर पे हर स्तर पर उसका आकलन करती है और सभी के लिए करती है। ऐसा नहीं है कि वो कोई नाम पर्टिकुलर वहाँ रहते तो उसका पार्टी सभी के लिए सभी के लिए सर्वे कराती है और योग्य तो खैर सारे रहते, जिस जो उनको लगता है कि तो उसको पार्टी प्रत्याशी बना देती।
जो योग्य रहते हैं या पार्टी को जो लगता है उनको प्रत्याशी बनाते, कई बार बाहरी लोगों को भी प्रत्याशी बना दिया जाता है, वो तो सर्वे में नहीं रहते।
अब दीपक जी, आप जो प्रश्न पूछ रहे हैं कि बाहरी लोगों को प्रत्याशी बना देते सर्वे नहीं, तो ये पार्टी का ये अलग रणनीति है। वो उस रणनीति में मैं चूँकि छोटा कार्यकर्ता हूँ तो मैं इस विषय में ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहता।
चलिए इस विषय को ख़त्म करते हैं, हम कुछ योजनाओं पे आ जाते हैं। मध्य प्रदेश सरकार की एक योजना है लाडली बहना योजना। लोगों का ये कहना है कि ये जो योजना है लाडली बहना, ये संजीवनी बूटी बनकर काम आई है। एक जो अंदरूनी सर्वे हो रहे हैं, जो मीडिया के सर्वे हो रहे हैं, उसमें भारतीय जनता पार्टी पिछड़ती दिख रही है कांग्रेस की अपेक्षा, और सरकार जाती हुई दिख रही है। तो उस जाती हुई सरकार को बचाने में संजीवनी बूटी के रूप में लाडली बहना योजना एक काम करेगी।
हाँ, ये ये सही है कि लाडली ये बहना योजना हमारे लिए बहुत अनुभवी अनुभव योजना है और पूरे प्रदेश के लिए है। और जिस तरह भारतीय जनता पार्टी जिस मूल मंत्र को लेकर काम कर रही देश में माननीय प्रधानमंत्री जी मोदी जी के नेतृत्व में और यहाँ शिवराज जी के नेतृत्व में, तो भारतीय जनता पार्टी की जितनी योजना है वो गरीबों के लिए, सर्व वर्ग के लिए और सभी समाजों के लिए। आप देखो किसी, आप हमारी प्रधानमंत्री आवास योजना देख लो, उसमें कोई भेदभाव नहीं, सभी समाजों को उसमें लाभ मिल रहा। आयुष्मान योजना देख लो आप, कौशल विकास केंद्र योजना देख लो आप, आप मतलब प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना देख लो, स्वच्छता योजना, मतलब जितनी उज्ज्वला योजना देख लो, जितनी योजना है वो कहीं ना कहीं जनता को फ़ायदा पहुंचाने के लिए है और जनता का कैसे लाभ हो, क्योंकि हम जिस प्रेरणा पे काम कर रहे हैं उसका तो यही है कि दीनदयाल जी का जो कि अंतिम पंक्ति के अंतिम व्यक्ति का विकास, तो भारतीय जनता पार्टी सिर्फ अंतिम पंक्ति अंतिम पंक्ति के व्यक्ति के विकास के लिए संकल्पित है और उसी दिशा में काम कर रही है। और भारतीय जनता पार्टी की सारी योजनाएँ एक अनूठी मिसाल पेश कर रही हैं। आप सारे भारत में, आप जहाँ अन्य प्रदेशों में, राज्यों में सरकारें हैं दूसरे दलों की, तो वो भी कहीं ना कहीं इन योजनाओं का वहाँ बखान करते और इन योजनाओं से प्रेरणा लेके अपनी योजनाएँ लॉन्च कर रहे। और भारतीय जनता पार्टी तो जन्म से लेकर मृत्यु तक सारी योजनाएँ गरीबों के लिए, हर समाज के लिए चलाई रही। तो मैं योजनाओं के लिए, हर योजनाओं को मैं मील का पत्थर मानता हूँ।
हर योजना मील का पत्थर, और जो योजना लागू कराते हैं और जो योजनाओं के प्रमुख हैं, जिन्हें आप अपना सीएम कहते हैं, और मध्य प्रदेश के वो सीएम भी हैं। लेकिन अभी तक देखा गया है कि 2018 तक सीएम चेहरा आपका स्पष्ट रहता था, कौन है सीएम बनेगा चुनाव जीतने के बाद, लेकिन इस बार सीएम चेहरा कोई नहीं है। ये बदलाव, ये फेरबदल क्यों?
नहीं, हमारे भारतीय जनता पार्टी में तो भारतीय जनता पार्टी का कमल का फूल चेहरा रहता है और हमेशा हमारा संसदीय दल बोर्ड और हमारा विधायक विधायक जो चुन के आते हैं, उन विधायक दल की जब बैठक होती वो चुनते हो संसदीय दल बोर्ड। हमारे यहाँ तो सबके लिए वो रहता है और चेहरा तो हमारा सिर्फ कमल का फूल रहता। और माननीय मोदी जी तो मोदी जी से बड़ा तो आज के समय में कोई चेहरा नहीं होगा। माननीय मोदी जी तो क्या देश क्या दुनिया में नाम कर रहे, आज जिस तरीके से विश्व पटल पर उभरे हैं तो ये हमारे लिए कोई कमी नहीं, बल्कि हमारे लिए तो गर्व की बात है कि हमारे पास माननीय मोदी जी और हमारे शिवराज जी और कमल का फूल और सारे जितने लोग लड़ रहे हैं हमारे लिए तो वही चेहरा है।
तो आपको क्या लगता है कि अगर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है इस चुनाव के बाद तो सीएम का चेहरा बदलेगा?
मैं चूँकि एक सामान्य कार्यकर्ता हूँ और ये विषय थोड़ा दीपक जी आपने बड़ा पूछ लिया है, तो मैं इस विषय में अपना अपनी राय नहीं रख सकता, क्योंकि मैं एक अनुशासित कार्यकर्ता हूँ और थोड़ा अतिशयोक्ति हो जाएगी अगर इस विषय में मैं कुछ बोला तो।
हाँ, बिल्कुल अच्छी बात आपने कही कि एक अनुशासित कार्यकर्ता हैं और अतिशयोक्ति हो जाएगी अगर इसका जवाब देते हैं। लेकिन जिन योजनाओं की हम बात कर रहे हैं उन योजनाओं के साथ साथ आरक्षण को लेकर भी बात हो रही है, जातिगत जन जनगणना वाली बात भी हो रही है, ओबीसी आरक्षण को भी लेकर बात चल रही है, तो आप इन चीज़ों से कहाँ तक सहमत हैं?
देखिए, मैं तो जातिगत जो जनगणना हो रही है वो जैसे अब आप बोल रहे हैं कि इस जातिगत, पहले तो मेरा व्यक्तिगत सुझाव है, मेरा व्यक्तिगत सुझाव है कि गरीब जो है उसको उसका विकास होना चाहिए जाति का भेदभाव ना रखते हुए। और इसी दिशा में माननीय मोदी जी की सारी योजना हो रही कि सब समाज वर्ग को फ़ायदा लाभ मिले और गरीब व्यक्ति को मिले। लेकिन अब चूँकि यह देश है और हम लोग इसमें रहने वाले हैं, तो अब मेरी अकेले की कोई भावनाएँ तो है नहीं। सारे लोग जैसे पिछड़े लोग अपनी मांग कर रहे हैं कि पिछड़ा वर्ग को ये लाभ मिले, वो और एस सी वर्ग अपना एस टी, तो कहीं ना कहीं उनको आरक्षण देना ठीक भी है और अच्छा भी है, क्योंकि आरक्षण मिलना चाहिए।
आरक्षण मिलना चाहिए। योजनाओं की आप बात कर रहे थे, कुछ आरोप भी आपकी पार्टी पर लगे हुए हैं, आप प्रदेश महामंत्री हैं ओबीसी मोर्चा के, तो इसलिए कुछ आरोप भी आपकी पार्टी के ऊपर थे, उस विषय में भी आपसे पूछना चाहेंगे। एक व्यापम घोटाला बहुत चला हुआ था कि व्यापम घोटाला मध्य प्रदेश में हुआ, उसके बाद पटवारी घोटाला हुआ, आपको नहीं लगता कि इन सब चीज़ों से माइनस जाएगी भारतीय जनता पार्टी को?
देखिए दीपक जी, व्यापा जो आपने व्यापम घोटाला बताया ये तो बहुत पुराना हो गया है और इसमें सारी जितने लोग इसमें उनने आरोप लगाए थे उन सबको सारे लोगों को क्लीन चिट भी मिल गई। और यह तो कांग्रेस का एक शगुफा था जो फूट गया, शगुफा जो था हवा में उड़ गया, मतलब उसका कोई व्यापम घोटाला का अब जनता को नहीं है, जनता को इससे कोई लेना देना नहीं, जनता समझ गई कि कांग्रेस का ही प्रोपेगेंडा था।
चलिए, ये तो प्रदेश स्तर की बात हो गई, राजनीतिक बात हो गई, कुछ व्यक्तिगत बातें भी आपसे कर लेते हैं। आप एक लंबे समय से संगठन में काम कर रहे हैं और इस समय चुनाव की दावेदारी कर रहे हैं। अगर आपको टिकट मिलती है तो टिकट मिलने के बाद अगर आप चुनाव जीतते हैं तो दमोह क्षेत्र के विकास में ऐसा कौन सा आपको लगता है कि प्रमुख काम है जो आपको करना चाहिए जीतने के बाद?
अगर पार्टी मुझे प्रत्याशी बनाती है और दमोह की जनता मुझे चुनती है तो मेरा तो ये है कि जैसे खेल से मैं जुड़ा रहा हूँ, क्रिकेट भी खेला हूँ, बैडमिंटन वगैरह भी, और तो मैं तो चाहता हूँ खेल के लिए अच्छी सुविधाएँ यहाँ मिलें, अच्छा लोगों को बड़ा एक हॉकी का जैसे टर्फ है, वो है क्रिकेट के लिए मतलब सभी जितने खेल हैं उनके लिए एक व्यापक जगह मिले, व्यापक उनकी जो जो मूलभूत आवश्यकताएँ हैं उनकी, उनको सामने बिठाल के उनसे डिस्कशन करके, ऐसा नहीं कि कागज़ों में वो बन जाए और ऊपर से बन के आ जाए कि ये बनना, जो संघ हैं, हॉकी संघ है, क्रिकेट संघ है, उनको बुला के उन लोगों को कि आपकी क्या मूलभूत आवश्यकताएँ, कैसे हम इसको बेहतर से बेहतर बनाएं, तो मेरा युवाओं के लिए और खेल के लिए ये प्रमुख ये रहेगा।
युवाओं के विकास की बात करेंगे, युवाओं को खेल से जोड़ेंगे और बड़ी बड़ी सुविधाएँ जो हो सकेंगी युवाओं को आप देंगे। खेल की बात आपने की है, जिम के भी आप शौकीन रहे हैं, एशियन टीम को पता चला है कि लगातार आप फिटनेस पर ध्यान देते हैं।
हाँ, मेरा ये क्या है, बचपन से मतलब अठारह सत्रह अठारह साल की उम्र से मेरा फिटनेस की तरफ और ध्यान रहता हूँ। मैं कहीं ना कहीं एक, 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 एक आध घंटे अपने शरीर को देता हूँ, क्योंकि आज के समय में सबको अपने स्वास्थ्य के लिए पहले अपना चिंता करनी चाहिए। तो जिम वगैरह भी मैं जाता हूँ, लेकिन अभी अब चूँकि राजनीति में तो अभी चार छः महीने से नहीं गया, लेकिन लगातार जाता हूँ। और मेरे जिम के भी साथी याद करते कि तो आप आते नहीं हो, तो उसके लिए राजनीतिक कारणों से कुछ समय कम दे पाता हूँ।
क्षेत्र की हम बात कर रहे थे, एक लंबा अनुभव आपको राजनीति करते हुए हो गया है। माननीय रत्नेश सालूमन जी के समय आप चुनाव लड़े थे और वो जीत गए थे, मंत्री भी वो बने थे। कांग्रेस पार्टी की जब सरकार थी तो दमोह से दो मंत्री थे, भारतीय जनता पार्टी की जब सरकार आई तब दमोह से मंत्री थे। पर आपको क्या लगता है कि जब चाहे कांग्रेस की सरकार रही हो चाहे भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही हो, दमोह का वो अपेक्षित विकास नहीं हो पाया जिसकी उम्मीद दमोह के लोगों को थी?
नहीं, दमोह का जो आपका कहना है कि विकास नहीं हुआ, विकास तो हुआ। हाँ, ये मैं कह सकता हूँ कि जब उस समय कांग्रेस के मंत्री रहे तो उस समय विकास कम हुआ, क्योंकि उनको हमेशा वो बहाना लेते रहते थे कि हमारे पास फंड नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, और कर्ज में ही डूबे रहते थे और योजनाओं को बारे में ज़्यादा उतना सक्रिय नहीं रहते थे कि कैसे योजना लाएं, क्या करें। तो उस समय के दौर में देखा जाए तो विकास कम हुआ, लेकिन आप सन 2003 से जब से भाजपा की सरकार आई, आप देखिए पूरे प्रदेश में रोडों का जाल बिछ गया, दमोह में भी है, सड़क हो गई और अपनी बिजली हो गई, ऐसे तमाम मुद्दों पे अपने सिंचाई परियोजना अपने यहाँ आई, नल जल योजना अपने यहाँ आई, तो मतलब कितनी योजनाएं, विकास हुआ है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि और अच्छा विकास हो, इस संदर्भ में और प्रयास करने के लिए हम लोग कोशिश करेंगे।
आप संगठन से लंबे समय से जुड़े हैं, दमोह विधानसभा की बात कर रहे हैं, हम शहर की बात कर लेते हैं। आपने बताया कि भारतीय जनता पार्टी के समय काफ़ी विकास हुआ है, लगातार लोगों को योजनाओं का लाभ मिल रहा है, लेकिन अभी जब जब नगर पालिका के चुनाव हुए थे तो नगर पालिका अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी से चुने गए, जिला पंचायत का चुनाव हुआ तो जिला पंचायत अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी से चुने गए, तो फिर आपने इतना विकास किया तो फिर ये चुनाव में आपकी पराजय क्यों हुई?
चूँकि ये जो चुनाव था ये डायरेक्ट जनता से नहीं था, यह चुनाव वार्ड पार्षद के बाद अध्यक्ष को चुनना था, तो उस समय पार्षदों का निर्णय था कि उनको जिस जिस दल के अध्यक्ष को चुनना चुना, और अगर ये जनता से डायरेक्ट फाइट होता तो हम जीतते।
जिला पंचायत में तो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी ने नामांकन ही नहीं भरा, ये संगठन की कहीं विफलता नहीं है?
नहीं, उनने मैंने जैसा मेरी भी जैसा सुना है और ये बात हुई है तो उनने फॉर्म भरा था। अब चूँकि अब कैसे इसका ये उनने विपक्षियों ने और कांग्रेसियों ने कैसे कह दिया कि उनने फॉर्म नहीं भरा, फॉर्म भरा था और चुनाव भी उनने वो किया था। कैसे ये क्या होगा ये मुझे जानकारी, मैं इसके बारे में और ज़्यादा नहीं बता सकता।
संगठन की विफलता नहीं आपको लगती है कि इतना स्ट्रांग चुनाव चल रहा है और इस समय प्रत्याशी चुनाव से ही बाहर हो जाए?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी के दीपक जी आप संगठन के बारे में बात कर रहे हो तो हमारा आप संगठन देखो, पूरे पूरे विश्व में अगर माना जाता है तो सबसे बड़ा राजनीतिक दल और सबसे अनुशासित संगठन भारतीय जनता पार्टी है। आप देखो हमारा मध्य प्रदेश में चौंसठ हज़ार एक सौ छप्पन बूथ हैं। हमारे हर बूथ पर हमारी कार्यकारिणी है, हमारी चालीस चालीस की समिति है, हमारी बूथ समिति है, बी एल ओ हैं, और हमारा संगठन कहीं कमज़ोर नहीं। हमारा संगठन तो एक आदर्श संगठन, मध्य प्रदेश तो रीढ़ है, मध्य प्रदेश तो भारत की रीढ़ है। हमारे भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते कि यहाँ का संगठन आदर्श संगठन है और इस संगठन को लेके ही तो पूरे देश में हमारा भारतीय जनता पार्टी इसी के संगठनात्मक कारकों को देखते हुए और आगे बढ़ा रही है और इस संगठनात्मक जो अच्छा यहाँ खड़ा हुआ है तंत्र, उसको देखते हुए भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में संगठनात्मक अपना ढांचा बढ़ा रही।
एक अंतिम सवाल और आपसे पूछ लेते हैं, जो पार्टी टिकट वितरण कर रही है, आपने देखा होगा कि कुछ जगह की टिकट एक माह पहले घोषित कर दी थी, पर दमोह की टिकट अभी तक घोषित नहीं हुई है, तो कहीं कोई पैच फंसा हुआ है या फिर कोई विचार अलग से कोई विचारधारा चल रही है दमोह की टिकट के लिए?
दीपक जी, इसके पहले मैं आपने पूछा था कि दमोह के लिए, तो उसके लिए मैं दो बातें और करना चाहता हूँ, उसके बाद मैं इस प्रश्न का भी जवाब दे दूँगा। सबसे पहले तो आपने पूछा था कि आप दमोह के लिए क्या करेंगे, तो दमोह के लिए तो सबसे पहले है रोज़गार की आवश्यकता, क्योंकि कहीं ना कहीं लोग बाहर जाते हैं और वो अपेक्षा करते हैं कि हमें यहीं रोज़गार मिल जाए, तो उसके लिए जैसे छोटे-छोटे लघु उद्योग खुल जाएं यहाँ, और अपने यहाँ वन संपदा और सब इतनी पड़ी है कि उनसे संबंधित उद्योग खुल जाएं, तो रोज़गार एक महत्वपूर्ण विषय। इसमें मेरा लक्ष्य ये रहेगा कि रोज़गार यहीं सृजित किए जाएं, जिससे क्या होता है रोज़गार यहीं सृजित होंगे तो यहीं अपना पैसा आएगा, यहीं सब व्यापारियों को आपके पास आएगा, सारी मूलभूत समस्याओं के लिए आएगा।
पलायन भी बंद हो जाएगा।
तो मैं पलायन सब नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ, लेकिन बाहर लोग जो बच्चे अपने घर परिवार छोड़ के जाते वहीं अपनों के बीच में रहेंगे। और दूसरा स्वास्थ्य, स्वास्थ्य पे कैसे बेहतर काम हो, क्योंकि स्वास्थ्य एक महत्वपूर्ण वो है कि जिस पे अच्छा काम हो और लोगों को उस पर उसका लाभ मिले, तो वो भी जो बाहर भटकते हैं और बाहर जाते हैं और उसमें लाखों रुपए खर्च करते हैं, तो वो उनकी एक बचत हो जाएगी। और दूसरा तीसरा ये है कि शिक्षा पे कैसे अच्छा काम हो, शिक्षा एक अच्छी होना चाहिए, क्योंकि मैं भी इसे बारहवीं तक मैंने शिक्षा जैसे पाँचवीं मैंने सरस्वती शिशु मंदिर से की, उसके बाद गवर्नमेंट हाई स्कूल से बायोलॉजी से मैंने बारहवीं की, उसके बाद में पारिवारिक कारणों से और कुछ कारणों से बीच में मेरी शिक्षा छूट गई। लेकिन सन 2007 में मैंने सागर यूनिवर्सिटी से प्राइवेट फॉर्म भर के और अपनी से शिक्षा पुनः प्रारंभ की। बच्चे भी हँसते थे, बच्चे हो गए थे, साथ में वो पढ़ते थे, कहते थे पापा आपको परीक्षा देने की क्या ज़रूरत। तो मैं सुबह यूनिवर्सिटी सुबह पाँच बजे यहाँ से जाता था और साढ़े छः बजे पहुँच के एग्ज़ाम देता था और तीन साल में मैंने फिर वो की। फिर बीच में 2010 में कुछ व्यापारिक उलझने आई, वो आई, तो उस समय मैंने फिर जो आप जो मेरा आज इंटरव्यू ले रहे, हो सकता था कभी मैं भी किसी का इंटरव्यू कर रहा होता तो, तो मैंने M J master of journalism का एग्ज़ाम दिया 2012-13 में और ब्रॉडकास्ट ऑफ जर्नलिज्म का माखनलाल यूनिवर्सिटी भोपाल से एग्ज़ाम दिया। किस्मत से दोनों का एंट्रेंस में मेरा एग्ज़ाम में लेकिन मेरा चयन हो गया। अब उसमें पचहत्तर पचहत्तर सीटें थी, पूरे देश के लोग उसमें एग्ज़ाम में भाग लिया था। अब चूँकि मैं फिर वहाँ गया तो प्रिंसिपल सर बोले कि पचहत्तर परसेंट अटेंडेंस देना पड़ेगी। मैंने कहा सर मैं दमोह में रहता हूँ, मैं कहाँ वहाँ आ पाऊँगा, पचास परसेंट फिर भी। कह नहीं। इसी बीच में बच्चे भी जो दस पंद्रह साल छोटे थे, बीस साल छोटे थे, वो आए कि भैया आपको क्या ज़रूरत है, आप ये छोड़ोगे तो हम लोगों को मिल जाएगी, हम लोगों को ही मिल जाएगी। तो मैंने कहा, फिर मैंने वो छोड़ा नहीं। तो आज मैं भी कोई चैनल का एक होता और मैं भी कोई एक चैनल चला रहा होता, उस समय मेरे मन में ये आया था। अब चूँकि आपने प्रश्न पूछा है दमोह की टिकट अटकी हुई क्यों है, दमोह की कोई टिकट अटकी नहीं हुई। आज हमने सबसे पहले 136 सीटें घोषित की, कांग्रेस तो एक भी नहीं कर पाई। और रहा सवाल दमोह का, तो मंथन चिंतन चल रहा, हो, हो सकता है कि 16 तारीख या 18 तारीख तक इसका प्रत्याशी आ जाए और जो भी प्रत्याशी होगा आपको योग्य प्रत्याशी मिलेगा। भारतीय जनता पार्टी में तो सारे योग्य प्रत्याशी हैं, तो जो भी मिलेगा योग्य मिलेगा और हम सब भारतीय जनता पार्टी के लोग उसको जिताएंगे। मुझे मिली तो वो मुझे जिताएंगे और उनको मिली तो मैं उनको जिताऊंगा।
एक तीखा सवाल और आपसे पूछ लेते हैं, व्यक्तिगत सवाल है और उसके बाद हम इस कार्यक्रम को ख़त्म करेंगे। लोगों का ये कहना है कि संजय राय संगठन में रहते हैं पर सामाजिक नहीं रहते, लोगों से कम मिलते हैं, बोलते कम है। आपको नहीं लगता कि राजनीति में कम मिलना, कम बोलना घातक होता है?
नहीं, आपका ये ऐसा नहीं है। आप जैसे कह रहे हैं मैं सामाजिक नहीं हूँ, मैं सामाजिक अपने कलचुरी समाज का छः साल लगातार अध्यक्ष रहा 2013 से 2019 तक उन्नीस तक। तो मैं लगातार समाज के, राय समाज के काम से भी गया, जो उसमें कुरीति कुरीतियाँ हैं सामाजिक, उसको के लिए हमने अभियान चलाया, अन्य समाजों में भी गया। ऐसा नहीं है जाता हूँ। हाँ, ये ये ज़रूर है कि मैं कम बोलता हूँ, लोग बोलते हैं, और थोड़ा इंट्रोवर्ट टाइप का हूँ। पत्नी भी बोलती है कि कम बोलते हो, तो मैंने कहा एक को कोई को कम बोलना चाहिए, वैसे वो भी कम बोलती हैं, लेकिन फिर हाँ ये मैं अपना मानता हूँ कि मैं थोड़ा कम बोलता हूँ, लेकिन मिलता जुलता रहता हूँ, कुछ नेचर से भी रहता है। तो कुछ लोग ये सोच लेते हैं कि इनको घमंड तो नहीं है, लेकिन वो घमंड नहीं है। क्या कुछ लोगों की कम बोलने की वो रहती है। अब जैसे एकदम से खुल नहीं पाते, जैसे आदमी के पास जाए तो एकदम रहता है प्रकृति अब है जैसा जिसका जैसा जिसको देती है, ये तो ईश्वर की देन है, जिसको किसी को एकदम चंट बनाती है कि वो सारा।
अपना एक मिनट में कर लेता, कुछ को दस मिनट में लगते तो हो सकता मैं दस मिनट इस मामले में, इस मामले में हो सकता मुझे थोड़ा लेट स्टार्ट लेता हूँ।
ये थे संजय राय जी, भारतीय जनता पार्टी के पचपन विधानसभा दमोह के प्रबल दावेदार। संगठन में काफ़ी लंबे समय से रहे और आप जब हमने इनसे बात की तो समझ में आया कि संगठन में रहकर व्यक्ति कितना सशक्त हो जाता है। और ये हमने देखा कि जो व्यक्ति के विषय में ये कहा गया कि वो बोलते नहीं हैं, आज कितना बोले हैं ये भी आपने देखा होगा। और पार्टी को जिस तरीके से तो डिफेंड किया है ये सराहनीय है। और संगठन में रहकर इस प्रकार के अगर व्यक्तित्व किसी पार्टी में रहते हैं तो निश्चित रूप से उस संगठन को मजबूती प्रदान होती है। अगली बार हम फिर किसी अन्य जनप्रतिनिधि से मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।